सोबनाद प्रभास तेर्थनु गोलक धाम ज्वाती बगवान क्रिश्ण एपोतानी मानव वली लाना विराम आपी नीज धाम प्रस्थान करू हतो अने अफवन भुम्या आविल गीता मंदिर खाते गीता ज्वानती नी साथे जब भक्ती पूर्वक उजवनी पन कर्वा मावीच अना पावन प्रसंगे ट्रस्थ ज्वेडी परमार साहिब द्वारा गोलक धाम तेर्थना केंदर विराजमान भगवान क्रिश्ण नीज पादू का अने अभिशेक कर्वा मावी हतो जमा मोटी मात्रमा श्रदाडवी लाब लिदो हतो तैमज आउनार दरेक बक्तूने प्रसाथ वित्रन कर्वा मावी हतो बगवान स्री कुष्ण के अंतिम लीला के स्थान देहोच सर के नाम के से हैं उसमें खड़े हैं जो गोलोक धाम के नाम से अभी प्रसिद्ध है जहां बगवान के स्री चरण है और जहां से बगवान स्वर्गलोक में सदे को पदारे हुए थे इस स्थान में आज गीता जहनती के उस्व के निमित रूप सीमत भगत गीता का पाठ चल रहा है पाठ के हंत में भगवान स्री कुष्ण के चरण पादुका की पुजा होगी